Hello everyone, welcome back my channel. कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। बस काफ़ी सारे मैसेज आते हैं कि बालों को काला करने के लिए क्या करें मेहंदी के अलावा, क्योंकि मेहंदी से ब्राउन ब्राउन से हो जाते हैं, कुछ ऐसा बताएँ जिससे काले हो जाएँ। Indigo Powder को कैसे यूज करना है उसका वीडियो बनाएँ। तो भाई मैंने भी अपने बालों में लगा लिया है Indigo Powder और इससे मेरे बाल देख सकते हैं कितने ज़्यादा काले हो गए। मेरे तो ब्राउन ब्राउन से हेयर है और ये मैंने फर्स्ट टाइम लगाया है और मुझको ना बहुत ज़्यादा बाल अपने सॉफ्ट भी लग रहे हैं, छूने में ना बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट सॉफ्ट से लग रहे हैं। ये Indigo Powder आपको कैसे बनाना है, कैसे अप्लाई करना है, पूरा वीडियो बताऊंगी। और इंडिगो को मैंने डायरेक्ट Indigo Powder को नहीं लगाया है, इसको मैंने ना मेहंदी के साथ मिक्स करके ये लगाया है। इससे बाल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गए, मेरे बाल एक भी नहीं झड़ा और बालों का कलर काफ़ी बढ़िया आ गया, मतलब मस्त वाला कलर देख सकते हैं आप। मतलब पहले मेरे ब्राउन ब्राउन से जैसे मेहंदी वाले कलर होता है उस तरह से था, अब काफी बढ़िया कलर आ गया है और बाल काफी ज्यादा साफ हो गया। आज ही मैंने लगाई थी और आज ही मैं इसका वीडियो भी आपके लिए बना रही हूँ। तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट आए हैं। इसको कैसे बनाना है, कैसे लगाना है, मैंने मेहंदी के साथ लगाया। आप डायरेक्ट भी Indigo Powder लगा सकते हो। मैं आपको दोनों तरीके बता दूंगी, आप डायरेक्ट भी Indigo Powder लगा सकते हो और आप मेहंदी के साथ भी अप्लाई कर सकते हो। तो अब मैं अपने वीडियो की तरफ चलती हूँ और बताती हूँ कि आपको Indigo Powder कैसे बनाना है मेहंदी के साथ।
तो आज मैं जो है Indigo Powder जो है मेहंदी के साथ अप्लाई करूँगी। आप चाहो तो Indigo Powder डायरेक्ट भी लगा सकते हो। तो यहाँ हम चार चम्मच Indigo Powder लेंगे और मैं अपने बालों के हिसाब से ले रही हूँ। आप अपने बालों के हिसाब से, अगर आपके बाल ज़्यादा लंबे हैं तो छः चम्मच ले सकते हैं या कम छोटे हैं तो आप कम भी ले सकते हैं। तो इसको मैं चार चम्मच ले रही हूँ और इसके बाद मैं इसमें hena डालूँगी। तो ये भी मैंने जो है करीबन अंदाज़न से छः से पाँच से छः चम्मच ले लिया है। और अगर आपको लगे कम है तो आप थोड़ा सा और डाल दो, क्योंकि आप अपने बालों के हिसाब से आपको आइडिया होगा कि आप मेहंदी कितनी लगाते हो। जैसे मेहंदी लगाई जाती है वैसे ही Indigo Powder को लगाते हैं। और ये मैंने डोमिनोरा का लिया है, ये मैंने अमेज़ोन से मंगाया था। आप कहीं से भी मंगा सकते हो Indigo Powder और मेहंदी। तो इन दोनों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब आप चाहो तो इसमें जो है आप एग डाल सकते हो या फिर आप दही डाल सकते हो। तो विंटर का सीज़न है, अगर आपको ठंड है, ठंड का जैसा लगता है तो आप दही ना डाल करके आप एग डाल सकते हो, या फिर आप सिंपल चाय के पानी से, यानी चाय का जो पानी होता है, चाय को बॉईल करके उसमें एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर डाल करके आप उससे भी घोल सकते हो। तो आप तीनों ऑप्शन आपको जो समझ में आए आप कर सकते हो। मुझको मेहंदी जो है दही मैं अपने बालों में लगा लेती हूँ विंटर्स में, तो मैंने दही से घोला है। फिर हल्का सा ल्यूक वार्म वाटर लिया है और उससे मैंने इसको फिर घोल लिया है, क्योंकि कंडीशनर के लिए मैंने थोड़ा सा इसमें दही मिक्स किया है। आप चाहो तो ये जो है ज़रूरी नहीं कि आप भी दही डालो, आप सिंपल जो है चाय के पानी से भी घोल सकते हैं, है ना। तो बस मैं इसको घोल करके रख दूंगी। इसको आपको तुरंत नहीं लगाना है Indigo Powder को, आपको थोड़ी सी देर के लिए इसको छोड़ देना है ढक करके, और उसके बाद आपको इसको अप्लाई करना है। तो आप देख सकते हो मैंने अपने बालों में शैम्पू कर लिया था, क्लीन है मेरे बाल। और आपको जब भी ये मेहंदी या Indigo Powder कुछ भी अप्लाई करते हो तो आपके बाल क्लीन होने चाहिए। तो कहीं कहीं देख सकते हैं ग्रे हैं और मैंने काफ़ी टाइम से मेहंदी भी नहीं लगाई, तो आज मैं इसका ही रिज़ल्ट आपको दिखाऊंगी। और आपने पहले रिज़ल्ट देखा ही, काफ़ी अच्छा इसका रिज़ल्ट मेरे को लगा। मैं इसको हाथ से इसी तरह से लगा ले रही हूँ और जैसे हम मेहंदी अप्लाई करते हैं ना, थोड़ा थोड़ा सा लेयर ले करके, उसी तरह से सेम आपको उसी तरह से लगाना है। बहुत से लोग Indigo Powder ही लगाते हैं, मेहंदी नहीं डालते हैं। तो ये मैंने फर्स्ट टाइम भी मैं ही लगा रही थी और एक्सपेरिमेंट मैंने किया कि देखिए मेहंदी के साथ कैसे कलर आता है, क्योंकि बिल्कुल ब्लैक ब्लैक बाल मुझको कम पसंद आते हैं। तो ये बिल्कुल मुझको नेचुरल तरीका लगा और काफ़ी सही चीज़ लगी। बाल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गए, मैंने पहले ही आपको दिखाया। और इसका प्रोसेस भी यही है कि मैंने इसको लगा करके आ, करीब जैसे मैं मेहंदी को बालों को छोड़ती हूँ आधा घंटा पौन घंटा, उसी तरह से मैंने छोड़ करके नॉर्मल पानी से अपने बालों को क्लीन कर लिया था। इसके बाद शैम्पू आपको नहीं करना है। जब आपको शैम्पू करना हो दूसरे या तीसरे दिन, तब आप ऑयलिंग करके किया करो। जब जैसे आप मेहंदी भी लगाते हो तब भी ऑयलिंग करके ही शैम्पू किया करो, तो उससे जो है लॉन्ग लास्टिंग रहता है, मतलब काफ़ी दिन तक आपकी मेहंदी भी चल जाएगी और ये Indigo Powder भी। तो ये देखिए मैं अपने हाथ से ही इस तरह से पूरे में लगा ले रही हूँ और बहुत अच्छे हमको इसके रिज़ल्ट लगे। Indigo Powder मैंने फर्स्ट टाइम लगाया और काफ़ी सारे मेरे पास मैसेज भी आ रहे थे कि Indigo Powder kaise लगाते हैं, कैसे अप्लाई करते हैं। तो ये मैं, मैंने कोई ऐसा मतलब पहले भी नहीं लगाया था, तो मैंने मेहंदी के साथ ही इसको अप्लाई किया। बहुत से लोग डायरेक्ट भी लगा लेते हैं, तो काफ़ी अच्छे मुझको इसके रिज़ल्ट लगे। बाल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गए और बालों का कलर भी काफ़ी अच्छा आया। आपने आगे देखा ही, पहले मैंने आपको दिखाया। तो एक एक लेयर करके इस तरह से लगा लेंगे। आप अगर खुद नहीं लगा सकते तो आप किसी की हेल्प भी ले सकते हो। तो ये देखिए मैंने पूरे बालों में लगा लिया है, जूड़ा सा बना लिया है। और तो ये देखिए <laughs> अब मैं इसको आधे घंटे के बाद धो दी थी। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। तो यहाँ पर मैंने पूरे बालों में अपना कटोरा बिल्कुल क्लीन कर दिया है, लगा करके साफ़ कर दिया है सारा मैंने अपने बालों में लगा लिया है इस तरह से। और मेरे हाथ की बैंड बची कि नहीं, नहीं बची। <laughs> मेरे कलर हाथ नहीं हुए, मुझको इसका रिज़ल्ट काफ़ी सही लगा Indigo Powder का और बाल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गए। तो अगर आप बालों में hena के साथ आपको लगता है कि ब्राउन ब्राउन से हो जाते हैं तो आप Indigo Powder एक से दो चम्मच अपनी मेहंदी में डाल सकते हो। तो thank you for watching, love you, bye bye, take care, अपना ध्यान रखिए।